नमस्कार, capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। महाराष्ट्र की सियासत से जुड़ी बड़ी खबर आपको बताते हैं। Capital TV की खबर पर मुहर लग गई है। आखिरकार उद्धव ठाकरे ने अपना इस्तीफा सौंप दिया है। सुप्रीम कोर्ट का जैसे ही फैसला आता है कि floor test पर रोक नहीं लगाई जा सकती, वैसे ही Uddhav Thackeray Facebook live के जरिए जुड़ते हैं जनता से, अपना संबोधन Facebook live के जरिए करते हैं और अपने इस्तीफे का ऐलान करते हैं। तो बड़ी अपडेट, बड़ी जानकारी यही है और हकीकत यही है कि अब उद्धव ठाकरे मुख्यमंत्री नहीं रहे। इस बड़ी खबर पे मेरे साथ न्यूज रूम से जुड़े हुए हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. आखिरकार वही हुआ जो capital TV बार बार कह रहा था कि उद्धव इस्तीफा दे सकते हैं।
देखिए, पिछले तीन चार घंटों में बहुत सारी घटनाएं एक साथ लगातार हो रही हैं और अभी इस वक्त जो सबसे बड़ी बात यह है कि एक जुलाई को देवेंद्र फडणवीस चीफ मिनिस्टर का की शपथ लेने जा रहे हैं और Eknath Shinde deputy chief minister बनेंगे, ये खबर आ रही है। और जो तमाम तस्वीरें भी आ रही है इस वक्त रात के अंधेरे में देवेंद्र फडणवीस वो गवर्नर हाउस जा रहे हैं और अपना दावा ठोकने पहुंच रहे हैं।
चलिए वो तस्वीरें भी अपनी दर्शकों को दिखा देते हैं। देखिए, एक वेन्यू है, एक होटल है जहां पे बीजेपी के सारे कार्यकर्ता, सारे लीडर्स मौजूद हैं। देवेंद्र फडणवीस खुद मिलने के लिए पहुंचे हैं। जश्न का माहौल है, बीजेपी के अंदर काफी खुशी है और बड़ी अपडेट, बड़ी जानकारी यही आ रही है कि एक जुलाई को देवेंद्र फडणवीस मुख्यमंत्री की कुर्सी पर विराजमान हो सकते हैं। कितना बड़ा झटका उद्धव के लिए।
देखिए, उद्धव ठाकरे के सारे खेल खराब हो गए। वो पहले डरा के, धमका के, कानूनी पक्ष लगा करके, जिसको कह सकते हैं कि शाम दाम दंड भेद, आपने सब इलाज कर लिया और आखिरकार आपको मुंह की खानी पड़ी। ऐसी हार और ऐसे शख्स से आपकी हार हुई जिसे कल आप कुछ समझते ही नहीं थे। मुझे पिछले दस घंटे से संजय राउत नजर नहीं आ रहे। वो जिस तरीके से मीडिया में आकर के धमकियां दे रहे थे, आज उनके पास बोलने के लिए शब्द नहीं है। क्यों? क्योंकि डेमोक्रेसी में घमंड नहीं चलता, गुंडागर्दी का कोई स्थान नहीं होता। और आपने जिस हिसाब से अपने ही लोगों को रुष्ट किया, उनको आपने कष्ट पहुंचाया, उसका नतीजा ये है कि आपकी बातों के ऊपर शिव सैनिकों का भरोसा उठ गया, आपके ही लोग आपके खिलाफ बगावत कर गए। और इसलिए जब आपको लगा कि ये सारे लोगों को हम बाहर का रास्ता दिखा देंगे, उनकी सदस्यता ले लेंगे, सदस्यता लेने के बाद वो कहीं वो डर के हमारे साथ वापस आ जाएंगे। ये कोई कार्ड काम नहीं आया और आखिरकार अब स्थिति ये बन गई है कि उद्धव ठाकरे की न सिर्फ कुर्सी गई है बल्कि कुर्सी के साथ-साथ अब संगठन शिवसेना के ऊपर किसका आधिपत्य होगा वो एक बड़ा सवाल है। उद्धव ठाकरे और उनकी शिवसेना उसके एग्जिस्टेंस का सवाल हो गया है, क्योंकि आपने अब इस्तीफा दे दिया, अब वो बहुमत में है पार्टी के अंदर, वो अपने हिसाब से वो सब कुछ करेंगे। जो नेता दल का होगा वो भी Eknath Shinde तय करेंगे, पार्टी का चीफ व्हिप कौन होगा वो भी Eknath Shinde तय करेंगे। अभी जो कानूनी पक्ष जो था वो इतना लचर था, वो इतना ज्यादा उद्धव ठाकरे के खिलाफ चला गया कि उनकी चारों तरफ हार हो रही है।
नए मुख्यमंत्री का चेहरा भी दिखा देते हैं। देखिए DevendraFadnavis को आपको दिखाएंगे। दरअसल वो मुंबई के एक होटल में मौजूद है जहां पे बीजेपी के सारे कार्यकर्ताओं, एमएलए सभी से मुलाकात कर रहे हैं। जश्न का माहौल है और अभी वो हालांकि कुछ बोल रहे हैं, हालांकि वो यही बोलेंगे कि उनके पास बहुमत है, नंबर्स हैं और उद्धव ठाकरे को लेकर क्या कुछ कहते हैं वो देखने वाली बात होगी। लेकिन उद्धव को लेकर एक बार बार खबर सामने आ रही थी कि शरद पवार ने उनको बार बार रोका कि इस्तीफा मत दो, कई बार चर्चा भी हुई, लेकिन आखिरकार शरद पवार क्यों समझा रहे थे कि इस्तीफा नहीं देना, होना वही था क्योंकि उनके पास नंबर्स नहीं है।
देखिए, शरद पवार शिवसेना के असली दुश्मन साबित हुए। आज शिवसेना इस स्थिति में पहुंची है, उसके पीछे अगर कोई जिम्मेदार है तो वो शरद पवार हैं और उद्धव ठाकरे, इसलिए क्योंकि उन्होंने सरकार बचाने के लिए, सत्ता में बने रहने के लिए संजय राउत और शरद पवार की बातों को वो एक के बाद एक मानते चले गए। मैं आपको बताऊं, जब ये क्राइसिस शुरू हुआ, आप इमीडिएटली जो बात आज उन्होंने Facebook लाइव के जरिए इस्तीफा के दौरान उन्होंने कहा, ये बातें उस वक्त शिंदे गुट से की गई होती तो मसला सॉल्व हो सकता था। लेकिन आपने क्या किया, आप धमकी देने लग गए, उनके घरों के ऊपर हमला करवाना शुरू कर दिया आपने, आपने इस तरह के बयान देने लग गए, आप उनको गद्दार बताने लग गए, Eknath Shinde के पुतले जलाने लग, लग गए, उनके खिलाफ भद्दी भद्दी टिप्पणियां होने लग गई, सड़क पे लोग गालियां देते हुए नजर आए शिव सैनिक। क्या हुआ, उससे और दूरियां बढ़ गई। अब जिस दिन आपको ये पता चल गया था कि आपके पास संख्या नहीं है, आपने मुख्यमंत्री का बंगला छोड़ा, उसी दिन अगर आपने इस्तीफा दे दिया होता तो आज आप इस स्थिति में नहीं पहुंचते। कल ये Eknath Shinde का गुट वापस आ रहा है, उनकी स्वागत की तैयारी हो रही है। जो तस्वीरें नजर आ रही है, भारतीय जनता पार्टी ताज होटल में ये लोग हैं, वहां सेलिब्रेशन हो रहा है। और जो खबरें महाराष्ट्र के अलग-अलग जगहों से आ रही है, शिव सैनिक भी जो शिंदे गुट के साथ हैं वो जश्न मना रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी भी जश्न मना रही है। वहां
एक रिएक्शन भी Eknath Shinde का आया कि देर कर दी उद्धव साहब ने।
बहुत देर हो गई, बहुत देर हो गई। वो देरी इसलिए हुई क्योंकि आपको तो सबसे पहले उसी वक्त देखिए ये सारी चीज़ें रोल आउट होनी शुरू हुई पिछले छः महीने से। उसके बाद आप लगातार गलती पे गलती आप करते चले गए। हनुमान चालीसा को लेकर के आपने नवनीत राणा को जेल में डाल दिया। शिव सैनिक हनुमान चालीसा पढ़ने वालों के घर के बाहर आप उद्दंडता करेंगे और आप उसी के साथ उसी समय उसी दौरान आप इस तरह के फरमान जारी करेंगे आपकी सरकार के अजान के पंद्रह मिनट पहले पंद्रह मिनट बाद कोई मंदिर में लाउड स्पीकर नहीं चला सकता, किसी मस्जिद के सौ मीटर के रेडियस में। तो ये कौन करवा रहा था? ये कौन करवा रहा था? ये शरद पवार करवा रहे थे, ये कांग्रेस पार्टी करवा रही थी। अब आपने जिसको दोस्त समझ लिया, अभी थोड़ी देर पहले थोड़ी देर पहले कांग्रेस लीडर्स के बयान आ रहे थे, वो कह रहे हैं कि भाई ये एमवीए एक्सपेरिमेंट खत्म, अब जो बीएमसी चुनाव होगा वो एनसीपी और कांग्रेस पार्टी अपने अलग हिसाब से करेगी, उद्धव ठाकरे कहां जाएंगे? दिक्कत यह है कि उद्धव ठाकरे के पास शिवसेना रहेगी या नहीं रहेगी, ये एक बड़ा सवाल है। वो सवाल इसलिए है, राजनीति में लोग सत्ता के पीछे जाते हैं। Eknath Shinde deputy chief minister बनेंगे, DevendraFadnavis चीफ मिनिस्टर बनेंगे, उनके साथ के लोग मंत्री बनेंगे, तो जो शिव सैनिक होंगे वो सत्ता के साथ जाएंगे या उद्धव ठाकरे के पास जाएंगे, ये एक बड़ा सवाल है। ये पूरी तरीके से उद्धव ठाकरे वो कह सकते हैं कि वो इसे दलदल में फंस गए हैं जहां से बाहर निकलने का रास्ता बड़ा मुश्किल लग रहा है।
उद्धव ठाकरे ने Facebook लाइव किया, Facebook लाइव के जरिए अपना इस्तीफा सौंपा। बहुत इमोशनली नजर आ रहे थे, कई बड़ी बड़ी बातें भी उन्होंने कही, लेकिन एक बात उन्होंने कही उस पर आपका रिएक्शन चाहेंगे। उन्होंने कहा कि शिवसेना हमारी थी और हमारी रहेगी।
देखिए, इसमें तो कोई डाउट नहीं है कि शिवसेना का नाम ठाकरे से जुड़ा हुआ रहेगा ही, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन शिव सैनिक रहेंगे आपके साथ, ये बड़ा सवाल है। शिवसेना आपके साथ है, शिव सैनिक किधर हैं? ये जो तमाम लोग जिसे जमीन से उठाकर इतना बड़ा लीडर हिंदू हृदय सम्राट बाला साहब ठाकरे ने बनाया, वो तो आपके साथ नहीं है, वो कहीं और चले गए, वो अपना अलग पहचान बना रहे हैं। आपको ये सोचना पड़ेगा कि भाई ये जो शिवसेना है वो ठाकरे के साथ तो रहेगा, लेकिन शिवसैनिक कहाँ रहेंगे? ये बात वो उद्धव ठाकरे समझ नहीं सके। दूसरी एक चीज़, वो बार बार कह रहे हैं वो इमोशनल अपील में कि बाला साहब ठाकरे के पुत्र को धोखा देकर के आपको खुशी मिलती है, तो आप ये इमोशन से राजनीति कतई नहीं चलती। ये इमोशन बिल्कुल राजनीति के लिए घातक होता है। अगर ये बातें पहले की गई होती, अगर फ़ोन नंबर नहीं है, भाई जिस दिन ये Eknath Shinde का गुट वो पहुंचा सूरत, सूरत में ही आपकी बात हुई Eknath Shinde से, Eknath Shinde से फोन पे 15 मिनट बातचीत हुई, उस समय आप मना लिए होते। ऐसी क्या बात हो गई कि फिर वो आप मना नहीं सके? बात आपने एक बार किया, फिर दूसरी बार आपको पब्लिक में आकर के उस तरह का कोई जो, जो अपील अभी आप कर रहे हो वो उस समय किया होता तो कई सारे लोग जाते नहीं। लेकिन हुआ ये कि आप धमकी भी देने लग गए, सदस्यता भी छीनने लग गए, उनके ऊपर हमला भी होने लग गया, दफ्तरों के ऊपर तोड़फोड़ होने लग गया, अलग-अलग जगह पे दोनों शिव सैनिक गुट, बहुत सारे सोशल मीडिया में आप देखिए वीडियो के आपस में लड़ रहे हैं। आपने सत्ता के लिए शिव सैनिकों को आपस में ही भिड़ा दिया, ये आपस में ही लड़ने लग गए। कौन खुश हो रहा था? तो सबसे ज़्यादा खुश शरद पवार हो रहे थे। और उसके बाद भी आप शिव सैनिकों के एमएलएस की जो मीटिंग है शरद पवार के घर में कर रहे हैं। तो ये होता क्या है कभी-कभी कि जब विनाश मनुष्य पे छाता है, पहले विवेक मर जाता है, तो आपकी सोचने समझने की शक्ति जो है वो क्षीण हो गई। वो इसलिए क्योंकि सत्ता आपके सर पे चढ़ के बोल रहा था। और यही एक बड़ी सीख है जो तमाम पॉलिटिकल लीडर्स को सीखना चाहिए। आज वो जमाना नहीं है, कार्यकर्ता आपके नौकर नहीं है। जो स्थानीय लीडर होते हैं, जो आपके एमपी एमएलए, वो आपके दास नहीं हैं। सबकी अपनी आइडेंटिटी है, सबका अपना अपना एक भविष्य है। और जब आप ये सोच रहे हो कि आपकी बात पे सब लोग पीछे पीछे चल जाएं और सारी दिक्कतें लोकल एमएलएस को होने लग जाए, भाई वो क्या उद्धव ठाकरे को कभी ये सवाल कोई आदमी बताया या नहीं बताया कि चुनाव आएंगे तो शिव सैनिक कांग्रेस पार्टी के उम्मीदवार, एनसीपी के उम्मीदवार नवाब मलिक के लिए प्रचार प्रसार करेंगे? ये किस तरह की शिवसेना आप बना रहे हो? तो ये जो विरोधाभास था, ये विरोधाभास सामने आना ही था। उसका नतीजा ये है कि उद्धव ठाकरे, उनके हाथ से कुर्सी भी गई, सत्ता भी गया, पार्टी भी गई और उनकी साख भी गई। और जो चुपचाप बैठे-बैठे ये सारा खेल कर गया DevendraFadnavis, उन्होंने ये साबित कर दिया कि वो अकेले ही महाराष्ट्र की राजनीति के वो कृष्ण साबित हुए कि जिन्होंने अकेले ही इस कौरव सेना को परास्त किया। बड़े-बड़े दिग्गज, चाहे वो शरद पवार हों, चाहे वो अजित पवार हों, चाहे वो सुप्रिया सुले हों, चाहे वो उद्धव ठाकरे हों, आदित्य ठाकरे हों, चौहान साहब हों कांग्रेस पार्टी के, सबको उन्होंने अकेले ही धाराशायी कर दिया। तो महाराष्ट्र में कल एक नया सवेरा होगा, नए मुख्यमंत्री, नई सरकार और उसके स्वागत में महाराष्ट्र को एक नया, उसको कह सकते हैं कि नई ऊर्जा मिलेगी।
कल के नए सवेरे की आपने बात की तो एक आखिरी सवाल मेरा आपसे है। आज रात मुंबई के ताज होटल में बीजेपी का जश्न चल रहा है और शिंदे भी अलग से गोवा में जश्न मना रहे हैं। मातोश्री के लिए आज की रात कितनी भारी?
देखिए, मातोश्री के लिए आज मातम का दिन है। मातोश्री बाला साहब ठाकरे के दौरान जब वहां कोई मुख्यमंत्री उस घर में नहीं रहता था तो सारे मुख्यमंत्री, गृह मंत्री, बड़े-बड़े नेशनल लीडर मातोश्री में आकर के अपना शीश नवाते थे। ये साख थी हिंदू हृदय सम्राट बाला साहब ठाकरे की। आपने उन तमाम चीजों को निरादर किया जिसके लिए हिंदू हृदय सम्राट बाला साहब ठाकरे जाने जाते थे। पावर पद से नहीं मिलता, पावर आपकी साख से मिलती है और इसे कमाने में बहुत मेहनत, बहुत जतन लगाना पड़ता है और ये उसी को प्राप्त होता है जो अपने लोगों की नज़रों में हीरो होता है। उद्धव ठाकरे शिव सैनिकों के नज़रों में ही, अपने ही लोगों की नज़रों में विलन साबित हुए हैं।
बहुत बहुत शुक्रिया जानकारी के लिए।
धन्यवाद।
तो आज उद्धव ठाकरे ने आखिरकार अपना इस्तीफा सौंप दिया। Facebook लाइव के जरिए उन्होंने अपने इस्तीफे का ऐलान किया। जैसे ही इस्तीफे की खबर सामने आती है, बीजेपी में जश्न का माहौल नजर आ रहा है। आज की रात हर अलग-अलग जगह पे बीजेपी के कार्यकर्ता, उनके समर्थक जश्न मना रहे हैं। पर आज की रात उद्धव ठाकरे के लिए बहुत काली रात है, क्योंकि आज वो आखिरी दिन था जब उद्धव ठाकरे के नाम के आगे मुख्यमंत्री लगता था, पर कल से वो मुख्यमंत्री नहीं रहेंगे। उन्होंने अपना इस्तीफा सौंप दिया है। कल पूरे दिन हलचल देखने को मिलेगी, क्योंकि शिंदे गुट भी मुंबई पहुंच रहा है। कल के सियासी हलचल पर Capital TV की नजर बनी हुई है। हर बड़ी खबर के लिए देखते रहिए Capital TV. इस खबर में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन रवि के साथ मैं पूजा, Capital TV.